आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा आपके सभी Physics, Chemistry, Biology डाउट्स का सपाया बस अपना फोन उठाओ, क्वेशिन की फोटो कीचो क्रॉप करो और तुरंथ वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ चली बले क्वेशन पढ़ लेते हां कहा है तो अब हमारे को टाइम पीरिड की बात कर रहे है सेम फेस हमें पूछा गया है तो हमारे टास्क है Find Time Period अब हमारे को पता है Time Period is proportional to root L केतन होता है T is equal to 2 by root L by G तो T को हम proportional root L के लिख सकते है तो यहाँ पर हम क्या हो सकते है N plus 1 T S N T L तो हमारे पास आगया N plus 1 upon N is equal to under root L S L L upon L S is equal to under root 2 upon 0.5 तो यह मापस कितना आजाता है 2 N plus 1 upon N is equal to 2 तो यह N plus 1 is equal to 2 N तो हमारे N के वाल्यू कितना आजाती है N is equal to 1 तो N plus 1 केतना आजाता हमारे पास 2 so after 2 oscillations the 2 will be in the same phase माल लगी देखे अगर हम आपको समझते है यह में पास pendler मुटका दिया है same points as suspended यह रहा यह रहा एक यह रहा length एक यह रहा यह हमारे पास कितनी थी 0.5 यह थी हमारी 2 meter हम दौनों को slightly displaced किया तो obviously जो 2 का होगा time period वो greater होगा किसका 0.5 से तो same phase में आने के लिए पहले इसको जादा oscillations करने पड़ेगे फिर उसके बादे आएंगे तो उसके लिए हमने देखा है कि n plus 1 oscillations के बाद उसकी n oscillations complete होती है ठीक है हमारे कोई value निकालनी थी तो n plus 1 by n is equals to l l upon ls l l हमारे पास 2 meter था बढ़े वाले का ls 0.5 यह value किते हैं दिरे 2 तो हमारे n की value होजाती है यहां से 1 हमारे निकालना था कि n plus 1 oscillations में जोनने सेम पीस में आजेंगे तो value होजा दिरे 2 और हमारे क्वेशन सौल हो जाता है थैंक्यू क्लास 11-12 से लेके नीट के लेवल तक 10 मिलियन से जाधा स्टूनेंट का भरोसा आज ही डाउनलोड करें डाउटनेटा